अलो ف्रेंद्स, वेल्कम तु डोलफिन अपलाइनस चेनल दोस्तों आज हम आपके लिए लेख्या है Softie Ice Cream Machine वेसे तो आपने हमारी बहुत सारी वीडियो पे ले देखी ओफियो है Softie Ice Cream Machine की थेखेगे तो हमारी Dolphin dappliens company सोडाइध मेशीन, Softie Ice Cream Machine, जूसर मशीन, बोटल फिलिंग राट बहुत सारी मशीन मैनुफेक्ट्रेंग सप्लाई करते हैं और सौप्टी आसक्रीम के अंदर भी हमारे पास अलग-अलग 10 वेराइटी है ठीके बहुत सारी वेराइटी है हमारे पास सौप्टी आसक्रीम मशीन को तो यह दोस्तो हमारे कस्टमर नेम को ओडर की हुई यह मशीन इसलिए हम एक मशीन कंप्लेट करके डेमो स्टेशन के लिए आपके सामने वीडियो शौ कर रहे हैं रख रहे हैं दोस्तों यह मसीन हमने नेपाल के कस्टमर उसके लिए बुक किये यह मसीन जा रही है नेपाल हमारी तो इसके अंदर कस्टमर ने जो रिक्वारेट किया था वो साथ समने पुरा रिक्वारेट कर दिया है डेमो उसका डेकोरेट कर दिया है और कस्टमर ने जो हमको बोला था नाम लिखने के लिए जो यहां पर उस ने बता जाए हमको आप देख सकते हैं पुरा हम आपको जूम करके बता रहे हैं थोड़ा जूम कीजिए यहां पर कस्टमर ने हमको बता यहां राजा बादशाह करके लिखने का बोला था हमने हमारे को सौप्टी आइसक्रीम शेंटर और नेपाल का नमबर आप देख सकते हैं प्लस 977 नेपाल का नमबर है आप यहां पर देख सकते हैं आपको लाइव अगर पूछना भी है कस्टमर को तो यह नेपाल के नमबर पर आपको पूछना करके पूछ सकते हैं प्लस 977 9868170640 यह कस्टमर का नमबर है हमारा नमबर यह अब को जाहेंगा इसे स्ट शूट दया तो देटने के बाद्स हम यह को आपको यहां पर इसका स्टाइब चुट करेगे इस्प्लेस थो जाएगा इसका देखिया यहाः पर कूल का बटन से कंप्रेश है धिखी दोस्तों यह पूरा इसका चारी जम रहे है इसके अंदर दोनों बाउल में जम रहे है देख सकते हैं यहां पर कि इसलिए आपको इसका पूरलींग पर्फॉमंस बता है चेक करके यह हम पूरी यह मशीन हर एक मशीन चेक करके ही भीज़ते है एक कस्टमर के वहाँ पर यह मुझे अपको परेट डिखाई कि अपरेट करता है कुलिंग करता है अभी हम अभी कंपरेशर को बंद कर देंगे यहां से अभी हम थोड़ा आपको मसीन को इंस्टोलेशन करना बताएंगे थोड़ा नॉर्मल साइस को इसके बड़ी चीज नहीं है इसके अंदर इसके इंस्टोल करना भी दो-पांच मिनिट का काम है पूरी मसीन इस्टोल हो जाती हो मट्रियल डालने के बाद आसक्रिम निकलमा भी सबसे पहल यहां पर दोस्तो इसके बींटर से इसके इंदर इसके 更गता है उसका है इसका ध्यान रखिए यह गूसर की विना इसकूल लगाए चुँक्कि अगर था ना लगर पार बींटर लागाए तो सब यह से अ तो आप इगिरेगा, दोस्तों, इसको एसे आपको लगाणा है, यह उद्ध अप देख सकते हैं पूरा के लग गया, लग गया यहां पे वही तरीके से दूसरा बीटर है, इसको भी वाइस सर्पिछे लगाएम, इससे वाइस सर लगा सकता है अप इसको, आप देख सकते हैं यह जम गया, इसके बाद इसका हेड है, जहां पर आज से आगे हेड लगता है, जिसा आज क्रिम निकलेंगा ना सर्विंग के लिए, यह चीज है, अब देख सकते हैं दोस्तों, यह पूरा हेड है इसका, अभी हेड के ओपर हम थोड़ा इसके हैंडल लगा देते हैं, पहले स स्पейर में मिलेगा, एक, दो, तीन, यह चार मशीर में लगेगा, एक स्पेर में मिलेगा, इसका हेंडल यह अज है, आज हेंडल अपको पोजिशन में कौन सा इंच्टॉल करना है, सबसे पहले इसका रोड है, यह रोड निकाल देना है, यह तक किंश लेना है आपको, उसक पोजिशन में, दूसरा लगने के बाद है तीसरा हैंडल है, यह लग गया है, यह तीनो हैंडल लग चुके, पीछे इसका वाइसर है, यह वाइसर के बीना ना डाले, यह चेक कर एक बार, वाइसर है अगर नहीं डालेंगे तो यहां नीचे से लिक्विड गिरेगा आपका, इसको यह पोजिशन में आपको लगा देना है, यह लग चुका है भी, इसके चार बोल्ट है, एक बोल्ट यहां लगाना, सबसे पहले बोल्ट लगाने हैं, भी ओपोजिशन कंडिशन में लगाना है, ऐसा नहीं कि यहां पे लगा दिया, तो एजी रहेगा आपके लिए, एक सामने लगाना है, यहां पे लगाना है, थोड़ा नॉर्मल पूस करना है, यह नॉर्मल पूस किया हमने इसको, उसके बाद थोड़ा यह दोनों नॉर्मल होने के बाद इसको लगा देना है, यह बेख सकते हैं पूरा, इसको लग चुका है, इसका drenate tray वो भी हम लगा देंगे इसका drenate tray यहाँ पर इसका fixing देते हैं यहाँ पर तो इसको store कर सकते हैं अब तो पैस्क्रीम निकालने के लिए सर्विंग करना है आपको जितना जो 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 आस्क्रीम ची है वो इससा अब हैंडल कीज़के अभी आपको करना की है, मशीन चालू करने के लिए क्या करना है, इंस्टल तो हो चुकी है, बनाना है इसका, 4 लिटर दुद में 1 किल पाउडर डालना है, दोनों बाउल में 4-4 लिटर मट्रियल डाल देना है, पीछे बाउल है, बाउल में डालने के बाद, यहां पे कूल का बटन है, कूल का बटन दबाने से compressions चालू हो जाएगे, इसका आप देख सकते, इस स्टार्ट करेंगे, compressions चालू होगा, 10-15 मिर आस्क्रीं में बन के, ready हो जाएगा, अपका आस्क्रीं ready हो जाएगा, बीटके दोस्तों किन आपको इसका औरींगवाइसर का किट भी मिलता है साथ में वरिंगवाइसर कीट है पूरा उसके बाद इसका एक मेन्यूल कीट है जिसमें अरेक डिस्कनेरी में लिखा हुआ है और एक चीज इसके अंदर फंक्सन है कैसे ऑपरेट करना है कैसे चलाना है ठीक है दोस्तों और अगर काउंटिंग को जीरो-जीरो करना है उसके लिए कि यहां पर की दिया गया है यह आप देख सकते हैं चा उसके चाहत में जीरो-जीरो का लोक रहेगा इसका तो दोस्तों ब्हुत ही अच्छी प्लेटी की मशिन है हमारे पास इसके इसके इंदर इस से प्लस मोड़ले से ह्वी फंक्सवाली भी मशिन है डबल कंप्रेसर ओपनेटिक डीजिटिल फंक्सन वाली भी मशिन है रेम ए B बहुत सारी अलग-अलग models और मशीन हमारे पास availability देती है दो दोस्तों आपको इसके लिए ज्यादा जानकरी सौप्टी कंसप के लिए ज्यादा जानकरी चीए अब डिरेक्ट लिए हमारी कंपनी के नंबर पर कॉंटेक्ट कर सकते हमारी कंपनी का नंबर है 7575060675 दूसरा न सौटएक ज्यादा जानकरी और detail इसके अंदर मिलती रहेंगी और यहाँ पर प्लस से कौन होलडर भी है इसके अंदर अगर पन होल्डर इसके अंदर झाल झाल